नमस्कार, आप देख रहे हैं Janbhawna Times, आपके साथ मैं हूँ अंकिता। इस बार देश में भीषण गर्मी का अलर्ट है, जिसका ट्रेलर फरवरी मार्च में ही देखने को मिल चुका है। तो वहीं देश के ज्यादातर हिस्सों में अप्रैल से जून के बीच भीषण गर्मी पड़ने की संभावना जताई गई है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने 1 अप्रैल को जानकारी दी है कि देश के ज्यादातर हिस्सों में अप्रैल से जून तक अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है। ऐसे में आप सभी भीषण गर्मी से बचाव के इंतजाम पहले ही करके रख लें। आईएमडी ने उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों और प्रायद्वीपीय क्षेत्र को छोड़कर देश के बाकी के हिस्सों में तीन महीने तक अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने कहा है कि इस दौरान मध्य, पूर्वी और उत्तर पश्चिमी भारत के अधिकांश हिस्सों में सामान्य से अधिक गर्मी रहने का अनुमान है। मौसम विभाग ने अप्रैल के महीने में बारिश को लेकर भी भविष्यवाणी की है। मौसम विभाग का कहना है कि अप्रैल में सामान्य बारिश हो सकती है। उत्तर पश्चिमी, मध्य और प्रायद्वीपीय क्षेत्र के अधिकांश हिस्सों में सामान्य या सामान्य से अधिक बारिश की संभावना है, जबकि पूर्वी और पूर्वोत्तर भारत में सामान्य से कम बारिश की संभावना है। मार्च के अंत में भी बारिश की वजह से मौसम सुहावना हो गया था और लोगों को कुछ हद तक गर्मी से राहत मिली थी। भीषण गर्मी को लेकर आईएमडी ने कहा कि बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, छत्तीसगढ़, गुजरात, महाराष्ट्र, पंजाब और हरियाणा के कुछ हिस्सों में ज्यादा गर्मी पड़ने की आशंका है। गर्मी के मौसम के दौरान दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत और उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों को देखें तो देश के ज्यादातर हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य से अधिक रहने की संभावना है। वहीं दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत और उत्तर पश्चिमी भारत के कुछ हिस्सों में अधिकतम तापमान सामान्य या उससे कम रह सकता है। मौसम विभाग ने कहा है कि पूर्वोत्तर और उत्तर पश्चिमी भारत और प्रायद्वीपीय क्षेत्र के दूर दराज के हिस्सों को छोड़ दें तो देश के ज्यादातर हिस्सों में न्यूनतम तापमान सामान्य या उससे अधिक रहने की संभावना है। इस पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। जुड़े रहिए Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।